नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। आज हम लोग जो EMRS की जो वैकेंसी आई हुई है, जो नेस्ट के के द्वारा कंडक्ट किया जा रहा है और जो नेस्ट के कह सकते हैं राष्ट्रीय आदिवासी छात्र शिक्षा समिति के अंदर जो आपको जितने भी मॉडल स्कूल्स हैं उसमें जो पोस्ट हैं आपको पीजीटी, टीजीटी, प्रिंसिपल और non teaching staff. Non teaching staff में आपको लैब टेक्नीशियन, अकाउंटेंट और जो कह सकते हैं सेक्रेटरीट असिस्टेंट का जो पोस्ट है उन सब के लिए बारे में भी थोड़ा समझ लेते हैं। लास्ट के वीडियो में हम लोग सिर्फ पीजीटी कॉमर्स और पीजीटी इकोनॉमिक्स के बारे में समझे थे। आज हम लोग अकाउंटेंट के बारे में जान लेते हैं। इस पोस्ट में आपका सिलेबस क्या होगा, कौन-कौन से सेगमेंट से आपको क्वेश्चंस आएंगे, कितने मार्क्स का एग्जामिनेशन होने वाला वो जान लेते हैं। क्लासेस हमारे द्वारा कंडक्ट किए जा रहे हैं, आप चाहें तो क्लासेस के लिए इनरोल होना चाहते हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एप्लीकेशन का लिंक है और जो EMRS के जो अकाउंटेंट का पोस्ट है उसका क्लास भी आपका स्टार्ट हो रहा है, तो आप कॉन्टैक्ट नंबर के थ्रू और एप्लीकेशन में जो लिंक दिया हुआ है उस ऐप के थ्रू में आप क्लास के लिए इनरोल हो सकते हैं। देखिएगा ये जो रिक्रूटमेंट का जो नोटिफिकेशन है इसमें आप अगर एट नंबर की ओर देखते हैं तो यहाँ पर आपको नॉन टीचिंग स्टाफ का जो वैकेंसी है उसके बारे में दिखा रहा दिख, लिख, लिखा हुआ मिलेगा। यहाँ आप सिलेबस देख पा रहे हैं, तो सिलेबस देख पा रहे हैं। अब सिलेबस को आप क्लिक करेंगे तो आपको डिटेल्स में सिलेबस देखने को मिलेगा। चलिए हम लोग सिलेबस को देख लेते हैं। सिलेबस जैसे ही ओपन होता है आपको चार पन्ने का पीडीएफ दिखेगा। देख पा रहे होंगे, national educational society for tribal student new Delhi, है ना। नेस्ट का जो आपको सिलेबस दिखेगा ये चार पन्ने का दिखेगा। पहले पन्ने में आपको सिर्फ और सिर्फ आपको ये जो इंस्टीट्यूशन है उसके बारे में लिखा हुआ दिखेगा। सेकेंड पन्ने में आपको अकाउंटेंट का सिलेबस दिखेगा। आज हम लोग चूँकि अकाउंटेंट का सिलेबस के बारे में देख रहे हैं और ये कितने मार्क्स का होने वाला है एग्जामिनेशन अकाउंटेंट का, वो 130 मार्क्स का है। इसका आपको जानकारी आपको इसके जो डिटेल्ड नोटिफिकेशन जो आया था, इंफॉर्मेशन बुलेटिन है, उससे पता चलेगा।
ये देखिए थर्टी थ्री पेज का आपको इन्फॉर्मेशन बुलेटिन, ये इन्फॉर्मेशन बुलेटिन में जितने भी पोस्ट आए हैं, ठीक है, जो नेस्ट के थ्रू जितने भी पोस्ट आए हैं उन सारे पोस्ट के बारे में आपको जानकारी मिल जाएगा। इसी में हम आप, आपको अकाउंटेंट का जो एग्जामिनेशन होने वाला है और बाकी जितने भी एग्जामिनेशन होने वाला है उसके बारे में आपको हम थोड़ा बहुत पहले तो बता ही चुके हैं, लेकिन अकाउंटेंट के बारे में आज हम लोग थोड़ा डिटेल्स में डिस्कशन कर लेते हैं। ये आप देख पा रहे हैं, अभी हम लोग सिलेबस डिटेल में समझेंगे। पहले अकाउंटेंट का जो एग्जामिनेशन है वो मार्क्स जो है वो कितने मार्क्स का हो रहा है वो आप देख लोगे, ठीक है। ये देख पा रहे हैं ऑब्जेक्टिव टाइप। सबसे पहले समझ लेना कि ये अकाउंटेंट का जो एग्जामिनेशन है ये ऑब्जेक्टिव नेचर का एग्जामिनेशन होने जा रहा है 130 मार्क्स का। कितने कैटेगरी में जो ये डिवाइडेड है आप यहाँ देख पा रहे होंगे। यहाँ पर एक आपको चार पोर्शन दिख रहा है, पांचवा पोर्शन आपको नेक्स्ट पन्ने में दिखेगा, ठीक है। मतलब आप देख पा रहे हैं कि टोटल कितने पोर्शन हो जा रहे हैं, पाँच, है ना, पाँच पोर्शन हो रहे हैं। बारी बारी से समझना। पहला जो पोर्शन है वो आपको बता रहा है रीजनिंग एबिलिटी, ठीक है। पहला पोर्शन है वो रीजनिंग एबिलिटी का है। बीस क्वेश्चन आएंगे बीस मार्क्स के, मतलब कि आपको, आपको एक क्वेश्चन का एक मार्क्स दिया जाएगा, एक मार्क दिया जाएगा। फिर पार्ट टू है ये क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड, क्वांट का क्वेश्चन है, तीस क्वेश्चन पूछे जाएंगे और तीस मार्क्स दिया जाएगा। मतलब रीजनिंग हो गया और क्वांट हो गया, जिसको आप मैथ के रूप में बोलते हैं, ठीक है। तो ये दोनों मिलाकर के कितने हो गए, पचास क्वेश्चन, ठीक है। फिर आप आगे देखोगे पार्ट थर्ड, ये क्या है, लैंग्वेज है, ठीक है। कौन कौन सा लैंग्वेज है, हिंदी और इंग्लिश दोनों ही है। दस दस मार्क्स रहेंगे तो कितने हो गए, दस प्लस दस मिला करके आपका बीस हो गया। ये बीस मार्क्स का एग्जामिनेशन होने जा रहा है। बीस मार्क्स का एग्जामिनेशन होगा, बीस क्वेश्चन आएंगे और बीस मार्क्स के आपका एग्जामिनेशन हो रहे हैं। पार्ट फोर क्या है, देखो पार्ट फोर जो है ये आपको basic knowledge of computer operation, साथ साथ general awareness and current affairs, मतलब आपको करंट अफेयर्स हो गया अभी इसमें और आपको कंप्यूटर भी पढ़ना है, ठीक है। जनरल अवेयरनेस मतलब हो सकता है आपका जी के जी एस से भी कुछ क्वेश्चन आ सकते हैं। ये कितने होंगे, ये बीस क्वेश्चन होंगे और इसका मार्क्स कितना हो जाएगा, बीस, ठीक है। तो आप यहाँ देख पा रहे हैं कितने हो गए टोटल, आप देखोगे बीस और तीस पचास, पचास और बीस सत्तर और सत्तर और बीस ये आपको हो गया नब्बे मार्क्स का। अभी आपको फिफ्थ पोर्शन बाकी है।
आगे की ओर जब बढ़ेंगे हम लोग तो फिफ्थ पोर्शन देखेंगे। चलिए आगे फिफ्थ पोर्शन की ओर। फिफ्थ पोर्शन क्या बोलता है? सब्जेक्ट नॉलेज। तो आपका पोस्ट क्या है? अकाउंटेंट, ठीक है, अकाउंटेंट का पोस्ट है। जाहिर सी बात है कौन से टॉपिक्स होंगे रिलेटेड टू अकाउंटेंसी, है ना, और अकाउंटेंसी से रिलेटेड जितने भी टॉपिक्स कवर करने होंगे इसमें, और ये आपका मेजर हिस्सा होगा। ऑलरेडी उधर हम लोग 90 मार्क्स देख चुके थे कि 90 मार्क्स में चार सेगमेंट देखे थे। यहाँ पर आपको 40 मार्क्स के क्वेश्चन पूछे जाएंगे, किससे? तो अकाउंटेंसी से। अब अकाउंटेंसी में कौन-कौन सा पोर्शन है फिर से देख लेना। अकाउंटेंसी में पहला अकाउंटेंसी आ जा रहा है, टैक्सेशन आ जा रहा है, अकाउंट्स को फिर से लिखा है अलग से, लेकिन टॉपिक अलग होंगे। बजटिंग अकाउंटिंग होगा, फाइनेंशियल मैनेजमेंट होगा और जेम रिलेटेड, ठीक है। एक ऐसे इंस्टीट्यूशन में आप जा रहे हैं जो कि आपको एजुकेशनल एक्टिविटी होगी, लेकिन चूंकि सेंट्रल गवर्नमेंट का है तो गवर्नमेंट से जुड़े हुए बहुत सारे जितने भी खरीदारियाँ होती हैं, परचेजिंग होती है, वो जेम के थ्रू होता है ना, जेम जो गवर्नमेंट का जो मैनेजमेंट सिस्टम है, मार्केटिंग सिस्टम है, उसके थ्रू। तो इस ये जो आपका जो जेम सिस्टम है, आपको उसको एज ए अकाउंटेंट आपको नॉलेज होना ही चाहिए। तो इन सारे पोर्शन से आपको 40 क्वेश्चन बनेंगे। पहले आपको 90 हो गए और अभी 40 हो गए, टोटल कितने हो गए? 130 मार्क्स के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। ये आपको हद तक समझ में आ चुका होगा। यानी कि इन आ, आपको इन 130 में क्या क्या क्वेश्चन, क्या क्या पोर्शन बन जा रहे हैं, यहाँ फिर से मैं आपको समझा दे रही हूँ और अभी आगे हम लोग सिलेबस को डिटेल में समझेंगे। रीजनिंग हो गया, क्वांटिटी एप्टीट्यूड हो गया, लैंग्वेज हो गया, लैंग्वेज कॉम्पिटेंसी में आपको हिंदी इंग्लिश दोनों हो गया, कंप्यूटर जनरल अवेयरनेस और जनरल आपका करंट अफेयर्स हो गया। फिफ्थ में हो जा रहा है accounts and allied allied subjects हो गए, ठीक है, वो आपको 40 मार्क्स के हो गए। टोटल मिला करके हो जाएगा 130 मार्क्स का। और टेस्ट कितने घंटे का है? ये आपको ढाई घंटे का होगा, ठीक है। इसमें आपको ढाई घंटे में 130 मार्क्स के 130 क्वेश्चन सॉल्व करने हैं। तो ये हम लोग अभी जान गए एग्जामिनेशन का जो पैटर्न है अकाउंटेंट, ठीक है। अब डिटेल सिलेबस कैसे जानेंगे, डिटेल सिलेबस की ओर हम लोग आ जाते हैं। यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे ये जो 8 नंबर पॉइंट है ये आपको डिटेल सिलेबस का है, ठीक है। हम लोग सिलेबस डाउनलोड कर लेते हैं।
चार पन्ने का सिलेबस खुलेगा। सेकेंड पन्ने पे आप आप आएंगे तो सिलेबस में आपको डिटेल्स में सारे टॉपिक्स मिल जाएंगे। अभी जस्ट हम लोग डिस्कशन कर रहे थे ना कि आपको रीजनिंग एबिलिटी और बाकी सारे सब्जेक्ट हैं, क्वांटिटेटिव वगैरह हैं, तो ये आपको रीजनिंग एबिलिटी आ गए, ठीक है। रीजनिंग एबिलिटी आपको उसमें कौन-कौन से आपको टॉपिक कवर करने हैं, puzzles and seating arrangement, data sufficiency, statement based question जिसमें वर्बल रीजनिंग आ जाएगा, inequality, blood relation, sequence and series, direction test, assertion and reason और वेन डायग्राम, ठीक है। ये 20 मार्क्स के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। फिर आपको पता है क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड 30 मार्क्स का आने वाला है, ठीक है। तो ये आपको कौन-कौन से इसमें टॉपिक्स हैं, ratio and proportion, time and work, profit and loss, problem on ages, number system पढ़ना है, decimal fraction, time and distance, HCF and LCM, percentage, simplification, average, simple and compound interest, mixture and alligation, data interpretation, ठीक है। इसके बाद आपको जनरल हिंदी और जनरल इंग्लिश कवर करना है। आइए उसके बारे में भी समझ लेते हैं हम लोग। जनरल हिंदी जो रहेगा आपका, उसमें आपको संधि, समास, विलोम शब्द, पर्यायवाची शब्द, सामान्य अशुद्धियाँ, वाक्यांशों के लिए एक शब्द, मुहावरे, लोकोक्तियाँ, अपठित गद्यांश और पर आधारित प्रश्न। ये आपको हिंदी का सिलेबस हो गया। और इंग्लिश का सिलेबस में भी सेम ग्रामर से रिलेटेड टॉपिक्स होंगे जो आपको जनरली पूछे जाते हैं कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन, जैसे वर्ब हो गया, tense, voice, subject verb agreement, article, comprehension, fill in the blanks होंगे, adverb, error correction, sentence rearrangement, unseen pages, vocabulary, anonym, antonyms and synonyms, grammar, idioms and phrases, ये हो जा रहा है आपको, ठीक है। ये दोनों मिला करके आपको 10-10 मार्क्स का रहेगा, जैसा मैं अभी जस्ट पहले बता चुकी हूँ। इसके बाद में आपको कंप्यूटर, जनरल अवेयरनेस और करंट अफेयर से जुड़े हुए प्रश्न होंगे। और लास्टली आपको पूछा जाएगा accountancy, budget, taxation, auditing, financial management, ये आपको 40 मार्क्स का रहेगा, ठीक है। तो ध्यान देंगे तो आपको पूरा सिलेबस आपके पास सामने क्लियर है। अब बस आपको तैयारी करने की आवश्यकता है और तैयारी के लिए हमारे द्वारा जो क्लासेस है बहुत ही मिनिमम फ़ी पर आपको चलाया जा रहा है। आप चाहें तो आराम से कोर्स परचेस कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है। फ़िलहाल ये इतना जान लीजिए कि ये जो कोर्स आपका चल रहा है फ़ी जो है जनरल आपको कंपटीशन के टाइम में फाइव थाउजेंड होती है, लेकिन अभी आपको इस पर फिफ्टी परसेंट डिस्काउंट मिल जाएगा। कोर्स की फ़ी मात्र आपको दो हज़ार पाँच सौ रुपये है, ठीक है। तो ध्यान रखेंगे, मात्र इतने में आपको ये अकाउंटेंट का जो कोर्स है वो आपको करवा दिया जा रहा है। जो भी अभ्यर्थी अकाउंटेंट EMRS accountant के लिए कोर्स के लिए इनरोल होना चाहते हैं और बेहतर तैयारी करना चाहते हैं और अपनी जो कह सकते हैं इस पोस्ट के लिए आपको जो बहुत ज़्यादा ईगरनेस है कि हमको ये पोस्ट चाहिए चाहिए तो आप आराम से इस कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं। बहुत ही कम फी में समझ लीजिएगा कि एक शानदार सफलता आपको के लिए सुनिश्चित होना ही तय है, ठीक है। इसके अलावा EMRS का पीजीटी कॉमर्स और इकोनॉमिक्स का क्लासेस भी हमारे द्वारा कंडक्ट किया जा रहा है। जो भी अभ्यर्थी उन क्लासेस के लिए भी इनरोल होना चाहते हैं, आप कॉन्टैक्ट नंबर दिया हुआ है और साथ साथ एप्लीकेशन में आपको क्लासेस के बारे में, कोर्स के बारे में भी आपको जानकारी दी गई है। फिर भी और कुछ जानकारी चाहिए तो कॉन्टैक्ट नंबर पे आप व्हाट्सएप कर सकते हैं या कॉल कर सकते हैं। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। चैनल पर नए हैं तो चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, नोटिफिकेशन बेल भी ज़रूर प्रेस कर लेंगे। Thank you.